नमस्कार, कार्यक्रम Khel Khiladi में आप सभी का स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ अजय पुण्डीर। दर्शकों, आज हम बात करेंगे जु-जित्सू खेल और उसकी विशेषताओं के बारे में, और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं श्री विनय कुमार जोशी, जो कि एक भूतपूर्व खिलाड़ी और इस समय अध्यक्ष हैं जु-जित्सू एसोसिएशन ऑफ, इंडिया के, और साथ में है श्री देवेंद्र सिंह रावत, आप भी एक भूतपूर्व खिलाड़ी हैं और इस समय अध्यक्ष हैं जु-जित्सू एसोसिएशन ऑफ, नैनीताल के। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, सबसे पहले मैं जोशी जी आपसे जानना चाहूँगा, इस खेल के बारे में हमें थोड़ा बताएं कि ये जु-जित्सू खेल ये कहाँ से आया और इसके नाम का क्या मतलब है?
सबसे पहले इस कार्यक्रम Khel Khiladi में आमंत्रित करने के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करता हूँ।
जी।
जु-जित्सू एसोसिएशन ऑफ, इंडिया के अध्यक्ष के नाते मैं यहाँ पर उपस्थित हूँ। और जु-जित्सू ये एक यूनिक मार्शल आर्ट स्पोर्ट है जो दो अलग-अलग शब्दों से मिलकर बना है, ज्यू और जित्सु।
जी। हम्म। हम्म।
जु-जित्सू का मतलब है जेंटल टेक्निक या जेंटल आर्ट।
हम्म।
और जु-जित्सू खेल की शुरुआत जापान से हुई थी और जापान देश में बहुत सालों पहले जब सम्राट शासक हुआ करते थे तो उनके जो सैनिक थे वो अनआर्म्ड लड़ाई करने के लिए, विदाउट वेपन लड़ाई करने के लिए इन कलाओं का इस्तेमाल करते थे, जिसमें खड़े होकर और ग्राउंड टेक्निक पर जाकर के अपने दुश्मन को कैसे परास्त करना है, कैसे उसको मारना है, कैसे समाप्त करना है, इसका अभ्यास किया जाता था।
हम्म। हम्म। हाथ या पैरों से जीते। जी। हम्म।
क्योंकि जब युद्ध चला करते तो ऐसी कंडीशन भी आती है कि आपके हाथ में अस्त्र नहीं है तो अब क्या करेंगे।
हम्म।
सो जु-जित्सू अपना आप में एक डायनामिक वेपन है, आपके हाथों में ही आपके हथियार हैं।
हम्म।
ये जु-जित्सू उसी से संबंधित एक शब्द है, बहुत प्रचलित शब्द नहीं है, लेकिन पिछले कुछ सालों से देश में और पूरे विश्व में अब इस खेल को जाना जा रहा है।
हम्म। हम्म।
धीरे-धीरे इसका प्रचार हिंदुस्तान में भी अब बढ़ता जा रहा है।
जी राव जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जैसे कि जोशी जी ने बताया कि खेल बहुत पुराना है, प्रचलित नहीं है, लेकिन ये खेल बहुत पहले से खेला दा-, जाता रहा है।
जी।
तो इसके खेल के बारे में हमें थोड़ा बताएं कि कैसे खेला जाता है, इसकी क्या-क्या विधाएं हैं और ये किस रूप में, किस टीम में या सिंगल गेम है, इस तरह हमें थोड़ा बताएं।
सर इसमें गेम जो हम खेलत खेलते हैं, वैसे ऑफिशियली देखा जाए तो जब किसी की लड़ाई होती है तो वो हाथ पैरों से शुरू होती है और ग्राउंड पर ख़त्म होती है।
हम्म। जी।
तो वो ऐसे ही कुछ है इसमें।
हम्म।
इसमें सारी टेक्निक्स होती हैं। आप ग्राउंड टेक्निक भी कर सकते हैं, आप खड़े होकर भी कर सकते हैं और अलग अलग विधाएँ होती हैं।
हम्म।
एक फाइटिंग होती है, कॉन्टैक्ट होती है, डुओ शो होता है और इसमें ऐसी पाँच छः अलग अलग कैटेगरीज हैं।
हम्म।
तो हर वर्ग का बच्चा, हर वर्ग का आदमी इस आर्ट को सीख सकता है और बहुत अच्छे से कर सकता है।
हम्म।
मगर इतना अभी इतना फेमस नहीं है, मगर लोग इसे धीरे धीरे अब इसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्विच कर रहे हैं तो खेल रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो अब इसका एक ही यहाँ जब अभी सीनियर नेशनल हुई थी तो उसका आप देख सकते हैं एक हज़ार से ऊपर खिलाड़ी आया था।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से अब वो गेम जो है प्रचलित होने की राह पर है।
जी जोशी जी, जैसे कि सर ने बताया कि बहुत सारी विधाएँ हैं इसकी, जैसे कि निवेजा, फाइटिंग, जैसे कि आपने बताया, इसके बारे में थोड़ा मैं एक्सप्लेन में बताएँ कि डिटेल में कि कैसे कैसे खेला जाता है, किस किस तरह की टाइमिंग है, क्या पॉइंट
धन्यवाद।
राइट।
सिस्टम होता है, क्या क्या रूल्स रेगुलेशंस हैं, इसको डायरेक्शन कैसे या रेफरी का क्या रोल है।
2018 से पहली बार ये खेल एशियन गेम्स में शामिल हुआ, जो इंडोनेशिया जकार्ता में अठारहवें एशियन गेम्स हुए थे।
जी।
सो एशियन गेम्स में इस खेल की पहली जो एक इवेंट है जिसको स्पर्धा कहा जाता है, उसका नाम नेवाजा है, जिसका आपने जिक्र किया।
हम्म। हम्म।
नेवाजा ग्राउंड पर खेले जाने वाली टेक्निक है। उसके लिए आपको किक और पंचेस की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आप अपने अपोनेंट के साथ प्रतिद्वंदी को ग्रिप करेंगे और एक हल्की थ्रो लेते हुए या आ, आ, उसके मूवमेंट कराते हुए उसको फ्लोर पर लाएंगे और फ्लोर पर लाने के बाद अब आपको उसके ऊपर माउंटिंग टेक्निक से और चोकिंग से, लॉकिंग से उस खिलाड़ी को पॉइंट्स लेने हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक कंडीशन ऐसी आती है जब आप किसी खिलाड़ी को चोक करेंगे या लॉक लगाएंगे, सो आपके द्वारा दिया गया जो प्रेशर है उसके उस पर्टिकुलर जॉइंट्स पर, उससे अगर वो टैप करता है तो उस गेम को, उस राउंड को सबमिशन माना जाता है और वो गाउंड राउंड वहाँ पर समाप्त होता है।
हम्म। हम्म। जी।
अन्यथा अगर सबमिशन की स्थिति नहीं आती है खिलाड़ी के द्वारा या वो टैप नहीं करता है बीच मैच के दौरान, तो ये मैच पॉइंट्स के हिसाब से अलग अलग टेक्निकों के द्वारा पॉइंट आपको अवार्ड किए जाते रहेंगे और आप जिससे हाईएस्ट पॉइंट होंगे वो खिलाड़ी विजेता होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाँच मिनट से लेकर के इसका टाइम है सीनियर कैटेगरी में खिलाड़ियों के लिए और जूनियर खिलाड़ियों के लिए तीन मिनट का टाइम है। तो ये स्लॉट इसके निर्धारित हैं जो international jujitsu federation, jujitsu Asian union के द्वारा निर्धारित किए गए हैं।
हम्म। जी। हम्म।
इसकी दूसरी विधा जो बहुत ज़्यादा प्रचलित है, वो खिलाड़ी जो किक और पंचेस खेलना पसंद करते हैं।
हम्म।
जो खिलाड़ी कराटे, किक बॉक्सिंग, taekwondo जैसे बैकग्राउंड से हैं, तो वो लोग भी इस खेल को आराम से खेलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो फाइटिंग जुजुत्सु जिसको हम कहते हैं, वो इसकी दूसरी स्पर्धा है।
हम्म। हम्म।
उसमें किक पंच का इस्तेमाल करके पॉइंट्स लेने का एक प्रावधान है।
हम्म।
और एक कंडीशन ऐसी आएगी कि जब आप पॉइंट्स लेकर के लीड कर रहे हैं तो आप अपने अपोनेंट को थ्रो करेंगे और वहाँ पर ये ग्राउंड टेक्निक को इस्तेमाल करेंगे जो हमने नेवाजा में शुरू में इस्तेमाल की थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फाइटिंग सिस्टम किक पंच के साथ थोड़ा सा ग्राउंड सेक्शन का भी पार्ट है।
हम्म।
पूरे विश्व में martialarts की शुरुआत जब से हुई है तो आपको याद होगा कि boxing, प्रोफेशनल boxing हुआ करती थी, उस समय हेड गियर नहीं थे, सो उसमें नॉकआउट दौर चला करते थे।
जी। हम्म। जी।
सो martialarts भी बेसिकली शुरुआत में नॉकआउट हुआ करती थी, किंतु धीरे धीरे खेलों को ओलंपिक मूवमेंट की ओर ले जाने के लिए, ताकि खिलाड़ी को हार्म ना हो, नुकसान ना हो, चोट ना लगे, तो उसमें सेफ्टी गियर लगाए गए।
हम्म। हम्म। सेफ्टी के लिए। हम्म।
उसी क्रम में बहुत सी आर्ट्स ऐसी हैं जो अभी भी क्या पसंद करते हैं बहुत से लोग जो फ्रीलांसिंग के रूप में खेलना चाहते हैं और वो कॉम्बैट पसंद करते हैं, तो उन खिलाड़ियों को भी इस जुजुत्सु से जोड़ने के लिए एक नया स्पर्धा इसमें जोड़ी गई जिसका नाम है कॉन्टैक्ट जुजुत्सु।
हम्म। हम्म।
तो फाइटिंग जुजुत्सु में जहाँ पर हम लोग कॉन्टैक्ट तो करते हैं लेकिन वो सेमी कॉन्टैक्ट होता है स्कोर लेने के लिए।
हम्म।
आपको सामने वाले को अगर पंच करना है तो हिटिंग नहीं होनी चाहिए, लेकिन कॉन्टैक्ट जुजुत्सु के अंदर आप हिट करने के लिए फ्री हैं, लेकिन कुछ प्रतिबंधित क्षेत्र है आपके शरीर में जहां पर आपको वाइटल पॉइंट्स है जहां पर आपको अलाउ नहीं होता हिट करना, किंतु आप उसमें बिल्कुल फाउल है और आप उसमें डिस्क्वालीफाई भी होते हैं।
जी। हम्म। हम्म। फाउल जिसे हम कहते हम्म। हम्म।
किंतु कॉन्टैक्ट जुजुत्सु में आप आराम से अपने ओपोनेंट को, जैसे MMA आपने देखा होगा, तो MMA की तरह आप उसको खेल सकते हैं, बट MMA से थोड़ा सा सॉफ्ट वे में खेलेंगे।
जी। जी, जी।
MMA बिल्कुल ही एक रफ हो जाता है खेलते खेलते।
जी।
ये तीन इंडिविजुअल इवेंट के साथ इसमें दो टीम इवेंट है।
जी।
टीम इवेंट इसमें दो खिलाड़ियों के मध्य खेले जाते हैं। दो लोगों की टीम है, वो आ, मंच पर अपने एरिया ततामी, जिसको हम ततामी बोलते हैं, उस ततामी पर परफॉर्म करने के लिए आएगी। तो वो छह टेक्निक्स, छह उनकी जो स्पेसिफिक टेक्निक, बेस्ट टेक्निक, उनकी वो परफॉर्मेंस करेंगे और उसके बाद वो टीम जाएगी, दूसरी टीम को बुलाया जाएगा, वो अपनी छह टेक्निक्स, अच्छी टेक्निक जिसमें लॉकिंग, चोकिंग और थ्रोइंग, ये सब इस्तेमाल किया जाता है, किक पंच इस्तेमाल किया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
उसमें से जो टीम अच्छा प्रदर्शन करती है उस टीम को उस मैच का विनर घोषित किया जाता है।
जी।
और ये जो इवेंट है इसको डुओ, मतलब दो लोगों के बीच खेले जाने वाला डुओ सिस्टम बोलते हैं।
दो लोगों द्वारा, जी। हम्म, हम्म।
डुओ सिस्टम के अंदर मेंस डुओ, दो मेंस की टीम, मिक्स डुओ और फीमेल डुओ या वुमेन्स डुओ के नाम से इसको खेला जाता है।
हम्म। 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 विमेंस डुओ, जी। जी।
तो ये इसका टीम इवेंट है।
जी।
जी।
जी। राहुल जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आ, सर ने जैसे एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से खेला जाता है, कौन-कौन सी इसकी विधाएं हैं, एक स्किल सेट के बारे में इसके हर- बारे में हमें थोड़ा बताइए, किस तरह के स्किल सेट की ज़रूरत इस गेम के लिए है ताकि इसको अच्छे से खेला जा सके।
देखिए सर, इसमें स्किल सेट की ज़रूरत तो ऐसे ज़्यादा कुछ बहुत वो नहीं है।
हम्म, हम्म।
मार्शल आर्ट फील्ड में जो भी बच्चे जाते हैं, बिगनर जाते हैं, वो सीख जाते हैं, मतलब उसके लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है।
हम्म। जी। तो
और फिर उसके लिए समय समय पे हम लोग कैंप का ऑर्गेनाइज करते हैं, तो उनमें हम बच्चों को कैंपिंग में ये सब चीज़ें सिखाई जाती हैं।
जी। हम्म, हम्म।
तो बस ये धीरे धीरे बच्चा सीखता है।
तो किस तरह की ट्रेनिंग और किस तरह की कैंपिंग में आप क्या-क्या चीज़ों पे ध्यान देते हैं जो इसको गेम खेलना चाह रहे हैं?
ट्रेनिंग में ज़्यादातर सर उसमें देखा जाता है कि लॉकिंग जो होता है तो उसमें थोड़ा सा हार्ड रहता है, चौक चोक हो गया लॉक, तो उसमें बेहोश होने का या वो रहने का खतरा रहता है, तो उसमें ज़्यादा ध्यान दिया जाता है बच्चे का।
जी। हम्म। हम्म।
आर्म बार वगैरह है, ये हाथ यहाँ से अगर किसी ने आर्म बार लिया है तो वो फ्रैक्चर होने का डर रहता है।
जी। हाँ, हाँ।
तो ऐसी टेक्निकें रहती हैं, तो उसमें ज़्यादा ध्यान दिया जाता है बच्चे को सिखाने के दौरान।
जी, तो जब अब कोई बच्चा आपके पास सीखने आता है, जैसे कि उसकी आप मान लीजिए कोचिंग करानी है, किसी को उन्हें इस गेम के बारे में जानना है, तो आप उस बच्चे से क्या कहेंगे शुरुआती तौर पे कि आपको इस तरीके से प्रैक्टिस शुरू करें या वार्म अप करें या अपनी स्ट्रेचिंग करें या थोड़ा योग अभ्यास करें?
तो वो जी। हाँ, स्ट्रेचिंग तो ज़रूरी है ही, वार्म अप भी ज़रूरी है ही, एक्सरसाइज वगैरह होती हैं जो प्रॉपर तरीके से करी जाएँ, उसकी अलग-अलग एक्सरसाइजें होती हैं, वो सब चीज़ें हम कराते हैं।
हाँ, जी। हम्म। हम्म।
तो उसी से बच्चा जो है फ्लेक्सिबल होता है और फिर वो जैसे ये चोक है, लॉकिंग है या और भी चीज़ें हैं, तो वो धीरे-धीरे एक्सरसाइज होती हैं तो उनसे वो सीखता है।
हम्म। जी। जोशी जी, आ, आपने जैसे बताया कि मार्शल आर्ट का एक रूप या मार्शल आर्ट की तरह ही खेले जाने वाला एक खेल है, अब एशियंस में भी इन्वॉल्व हो चुका है, एशियन गेम्स में भी, नेशनल गेम्स में भी खेला जा रहा है, अभी सीनियर चैंपियनशिप, अ, देहरादून उत्तराखंड में हुई है, तो इन चीज़ों को आप किस तरह देखते हैं इस गेम के डेवलपमेंट के लिए?
जो पिछले दिनों जो भी ये आपने ब-, जिक्र किया एशियन गेम्स और नेशनल गेम्स, जिसके लिए अड़तीसवें नेशनल गेम जो कि उत्तराखंड में प्रस्तावित हैं, उसमें जुजित्सु, अ, एक ऑफिशियल खेल के रूप में शामिल होने की पूर्ण उसकी संभावनाएं हैं।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
चूँकि पिछले, अ, पांच राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में एक खुशी की बात है कि हमारे राज्य के, उत्तराखंड राज्य के खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है।
हम्म।
सो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार इस दिशा में प्रयासरत है कि इस गेम को रखा जाए ताकि उनकी मेडल की संख्या बढ़ सके।
बिल्कुल।
ये जो डेवलपमेंट का प्रश्न आपने पूछा कि एशियन गेम्स और नेशनल गेम्स, प्रत्येक खिलाड़ी को एक, अ, स्टेज चाहिए कि वो ट्रेनिंग कर रहा है, तो वो ट्रेनिंग कर रहा है, जो वो गेम सीख रहा है, उसको कहाँ प्रस्तुत करेगा और उससे उसको क्या बेनिफिट होगा।
जी। हम्म।
तो जो ये चीज़ें हैं एशियन गेम्स, तो अभी मैं दो दिन पहले जो हमारी राष्ट्रीय प्रतियोगिता देहरादून में संपन्न हुई परेड ग्राउंड में, मैंने देखा कि ये हमारी पहली इंडिविजुअल नेशनल चैंपियनशिप सीनियर्स के लिए अलग थी, जब से हम लोग अपने गेम को इंडिया में अस्तित्व में लेकर के आए हैं।
हम्म। हम्म।
और लगभग एक हज़ार प्रतिभागी सिर्फ इसलिए खेलने के लिए आए कि उनको नेशनल गेम्स में प्रतिभाग करने का मौका मिलेगा, यहाँ से सेलेक्ट होंगे, नेशनल गेम्स में जाएंगे और नेशनल गेम्स में परफॉर्म करके वो अपने राज्यों में कुछ अच्छा, अ, चीज़ पा सकेंगे, कोई नौकरी पा सकेंगे या अच्छा स्कॉलरशिप पा सकेंगे।
जी। हम्म।
इसी प्रकार से जो फर्दर डेवलपमेंट है दो हज़ार छब्बीस के एशियन गेम्स, जिसमें जुजित्सु एक ऑफिशियल स्पोर्ट के रूप में शामिल है।
हम्म। हम्म।
इसी साल, अ, नवंबर के महीने में Asian indoor and martial art games, जो कि ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया का एक एशिया का दूसरे नंबर का खेल महाकुंभ कहा जाता है, वो थाईलैंड में आयोजित है, उसमें भी जुजित्सु एक ऑफिशियल खेल के रूप में शामिल है।
हम्म। हम्म।
तो खिलाड़ियों को और फेडरेशन का अभी जो फोकस है वो ये है कि हमारी अच्छी टीम इंडिया की तैयार हो और एशियन गेम्स में और एशियन इंडोर में प्रतिभाग करे।
हम्म। हम्म।
सो हम उसको लेके टारगेटेड हैं और ये जो प्रतियोगिता हमारे द्वारा कराई जा रही हैं, इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा खिलाड़ी, अच्छा मास निकल के आए। और मैंने देखा कि इस बीच बहुत अच्छा खिलाड़ी यहाँ परफॉर्म करने के लिए आया अलग-अलग राज्यों का, जो कि सीख रहा है, देख रहा है।
हम्म।
और हम लगातार पिछले कुछ महीनों से बैक टू बैक हर स्टेट को ट्रेनिंग प्रोवाइड करा रहे हैं।
हम्म।
ज़्यादा से ज़्यादा आने वाले, अ, मई या जून के महीने में हमारा एक इंटरनेशनल कैंप इंडिया में प्रस्तावित है।
जी।
तो मेरी उम्मीद है कि गेम जिस गति से आगे बढ़ रहा है और सरकार का जो सहयोग है, एशियन गेम्स में आने के बाद सहयोग बढ़ गया है, तो सरकार को उम्मीद है कि मेडल आए।
हम्म। हम्म। जी।
और इस बार हमने जैसे एक सौ, सौ मेडल पार का जो नारा सरकार ने दिया था उसको प्राप्त किया और अब सरकार चाहती है और हम लोग पर्सनली चाहते हैं कि हमारा गेम भी मेडल लेकर के आए और खिलाड़ियों को उससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले।
जी, जी। हम्म। लाभ मिला।
जी।
आपने लाभ की बात करी, आ, कोई भी स्पोर्ट, आ, जैसे कि माना जाता है कि वो तभी अच्छा होता है जब उसकी फेडरेशन या एसोसिएशन अच्छी हो, वो उनका ख्याल रखे, वो उनके फ्यूचर का ख्याल रखे, उनके बेनिफिट्स का ख्याल रखे। आपने करियर की बात करी कि कई लोग इसको इसलिए खेलना चाहते हैं कि अच्छी नौकरी पा सके, अच्छे करियर बना सके, तो इसके बारे में हमें थोड़ा प्रकाश डालेंगे कैसे एसोसिएशन, सरकार और खिलाड़ियों के बीच में जो तालमेल है वो किस तरीके से आप लोग मैनेज करते हैं।
एक नेशनल फेडरेशन होने के नाते हमको भारत सरकार खेल मंत्रालय के द्वारा 2021 में पूर्ण मान्यता प्रदान की गई और मान्यता प्रदान होने के बाद सरकार नई फेडरेशनों को कुछ अनुदान देती है और उस अनुदान के द्वारा हम अभी ये कोशिश करते हैं कि बहुत खिलाड़ियों तक तो नहीं पहुंच पाते हैं, लेकिन वो अनुदान अभी बहुत वृहद नहीं है, लेकिन जो भी है उससे हम कोशिश करते हैं कि हमारी राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में उनको थोड़ी सुविधा मिले और जो कैंप होते हैं, जो ट्रेनिंग सेशंस होते हैं, उसमें हम सरकार से डिमांड करते हैं कि हाँ हमारे खिलाड़ियों को व्यवस्थाएं कुछ और प्रदान की जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैंने जो आपको बताया कि वास्तव में सरकार अभी हमारी मांगों को सुनती है और उसके लिए जैसे अभी पिछले दिनों खेल के लिए बजट और अतिरिक्त आवंटित हुआ है, वो सिर्फ इसलिए हुआ कि 100 मेडल का जो नारा था वो पार किया भारतीय खिलाड़ियों ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम बहुत आशान्वित हैं कि जुजित्सु खेल के लिए भी सरकार जो कर रही है अब उसमें और बढ़ोतरी करेगी और अगर हमको देश को मेडल देने हैं तो हमको और ज़्यादा ट्रेनिंग की, इंटरनेशनल एक्सपोजर्स की ज़रूरत है और इसके द्वारा लिखा भी गया है सरकार को और होपफुली हम इसको और डेवलप कर रहे हैं, डेवलप करेंगे।
हम्म।
एक फेडरेशन होने के नाते कोई भी खिलाड़ी जीत के आता है तो वो उसका सीधा दारोमदार, उसका जो बेनिफिट है वो फेडरेशन को मिलता है।
हम्म।
और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जुजित्सू एसोसिएशन ऑफ इंडिया बिल्कुल युवा लोगों की फेडरेशन है और सभी इसमें जो बोर्ड मेंबर्स हमारे हैं वो सभी स्पोर्ट्समैन हैं।
हम्म। जी।
ये हमारी इस फेडरेशन की विशिष्टता है कि सभी मार्शल आर्ट बैकग्राउंड से हैं, तो हमको पता है कि हमको खिलाड़ी को क्या देना है, जो हमारी एक्सपेक्टेशंस थी एक अपने समय में हमें प्राप्त कैसे हुई या हमें उसके लिए क्या ट्राई करना है।
जी। हम्म। क्या ज़रूरत है। जी। हम्म।
सो वो सब चीज़ें हमारे जहन में चल रही हैं और फेडरेशन इस दिशा में लगातार लगातार सरकार के साथ काम कर रही है, चाहे वो राज्य सरकार हो, अपने अपने राज्यों के खिलाड़ियों के जहाँ पर भी हैं, और चाहे वो हमारी केंद्र सरकार है।
हम्म। जी।
जी हाँ।
जी। आ, आपने जैसे गेम के बारे में बताया कि किस तरीके से ये खिलाड़ियों के लिए फ़ायदेमंद है। आ, रावत जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आ, जब जी जुत्सु खेल कोई खिलाड़ी खेलता है तो उससे उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, फिजिकली नहीं मेंटली तौर पे भी और फिटनेस के तौर पे या कह लीजिए या डाइट के तौर पे कह लीजिए, इस तरह के मैं भी थोड़ा बताएं।
देखिए, जुजुत्सु एक बहुत जेंटल स्पोर्ट्स है।
हम्म।
उसको अगर कोई बच्चा कोई करता है तो उसके फ़ायदे तो बहुत हैं।
हम्म।
वो सेल्फ डिफेंस कर सकता है अपना, गर्ल्स हो या चाहे बॉयज़ हो, सेल्फ डिफेंस कर सकता है, अपने करियर को उसमें बना सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
और जितने अभी सर ने बोला है कि जो लाभ अब आगे आने वाले समय में बच्चों को मिलने वाले हैं तो उससे वो अपना करियर भी बना सकता है।
हम्म।
और आगे अंतर्राष्ट्रीय हो या राष्ट्रीय हो तो वो स्टेज मुहैया कराने का फेडरेशन का काम है।
हम्म। हम्म।
बस वो उसको प्रैक्टिस करनी है, उसको प्रैक्टिस करनी है, अपने को साबित करना है, अपनी जगह बनानी है, और तभी वो उस जगह पे पहुंच सकता है।
जी। हाँ।
बाकी फेडरेशन का काम है, फेडरेशन प्लेटफॉर्म मुहैया कराता है, बाकी परफॉर्मेंस उनका काम है।
हम्म। जी। तो प्रैक्टिस के लिए आ, किस तरह का शेड्यूल फॉलो करना चाहिए खिलाड़ी को, या किस क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखी जाती है, खास करके जब जी जित्सु खेल को वो खेले, तो उसके बारे में थोड़ा प्रकाश में डालिए कि किस तरीके से अपना टाइम टेबल या शेड्यूल बनाए कि वो जी जित्सु खेल को और बेटर कर सके।
देखिए सर, उसके लिए तो टाइम टेबल तो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
पहली बात तो उसको पढ़ाई के अलावा समय निकालना पड़ेगा और वहाँ जाना, प्रैक्टिस के लिए जाना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
प्रैक्टिस में बिल्कुल कोताही नहीं बरतनी पड़ेगी।
हम्म।
तो और अपने गुरुजी जो भी उनके कोच हैं या वो हैं, तो उनके संपर्क में हमेशा रहना पड़ेगा, क्योंकि आजकल नशे की प्रवृत्ति आप देख, देखते हैं बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
नशे से भी बचता है बच्चा। स्पोर्ट्स अगर कोई भी स्पोर्ट्स कर रहा है वो नशे से भी बचेगा।
हम्म।
ये ये तो मतलब एक थॉट है।
जी।
और बस।
जी जोशी, जैसे इन्होंने बताया कि नशे से आदमी दूर रहता है, कोई भी स्पोर्ट्स वो खेले फिट रहता है, मेंटली हेल्थ उसकी बहुत अच्छी रहती है, तो किस तरीके से ये खेल के मतलब करियर के अलावा और भी जो प्रभाव है इसके आम जीवन शैली में, वो क्या-क्या पड़ सकते हैं?
एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा देवेंद्र जी की बात में कि आपने पूछा शेड्यूल और चीज़ें खिलाड़ी के लिए क्या होनी चाहिए।
जी। हम्म।
खिलाड़ी बच्चा सीख रहा है, अक्सर मैंने देखा है अपने बहुत लंबे समय से मैं इसी को नोटिस करता हूँ, माता पिता बच्चों को एक्टिविटीज़ में डाल रहे हैं, शौक़ है कि बच्चा मार्शल आर्ट सीखे या कोई भी एक्ट सीखे, एक्टिविटी करे, किंतु ये भी मैंने बहुत नोटिस किया है कि जब हम सीख रहे हैं, दो साल लगा दिया, अक्सर क्या होता है कि मैंने नोटिस किया कि एग्ज़ाम्स, बोर्ड एग्ज़ाम आ गए तो बच्चे ने ट्रेनिंग छोड़ दिया।
हम्म। हम्म।
जब उसको प्राप्ति की ओर कुछ बढ़ना था, वो पहुंचने वाला था, तो वो एग्ज़ाम की वजह से उस चीज़ को छोड़ आया और फिर वो वापस पीछे चला गया या उसने अपना इंटरेस्ट चेंज कर दिया।
हम्म।
सो, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है कि माता-पिता जो भी या जो भी बच्चा है जो वो जा रहा है जिस खेल को खेलने के लिए या जुजित्सु खेलने के लिए, तो कंटिन्यूशन में करे।
जी। हाँ। जी।
मतलब छोड़ना उसका समाधान नहीं है, कंटिन्यूशन में करेगा। कई बार ऐसा होता है कि मंजिल बिल्कुल सामने होती है, हमें थोड़ा सा और लगना होता है तो शायद हम उस चीज़ को पा सकते हैं। सो जो 2-3 साल आप लगा चुके हैं उसको एक शौक़ के रूप में ही ना लगाएं, उसको एक आप स्किल के रूप में भी सेट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि मैं देखता हूँ कि बहुत सारे जगहों पर स्कूल्स में सिखाने के लिए कोचेज़ की ज़रूरत है, तो अगर आपके पास स्किल है तो आप इसको भी एक अच्छे रोज़गार के रूप में भी अपने आप को सेटल कर सकते हैं।
हम्म।
कोच चाहिए होता है, ट्रेनर चाहिए होता है, तो जुजित्सु आपको या कोई अन्य खेल भी आपको ये मुकाम देता है।
हम्म। देता है, जी।
ट्रेनिंग का जो शेड्यूल है वो संयमित होना बहुत बहुत ही आवश्यक है।
हम्म।
छोटे खिलाड़ी जो हैं, जो शुरुआती दौर में सीखते हैं, उनका ट्रेनिंग शेड्यूल एक नियमित है, किंतु जो बड़े खिलाड़ी इनको मैं देखता हूँ या जो हमारे अंडर में ट्रेनिंग भी करते हैं, उनका शेड्यूल थोड़ा वाइड है, क्योंकि उनको बड़े प्लेटफॉर्म्स के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना है।
जी। हम्म।
और छोटा खिलाड़ी अभी बेस में है, उसका वर्कआउट कम है और उस पर लोड भी कम है।
हम्म।
हमारा प्रयास भी ये रहता है कि खिलाड़ी हमारे प्रेशर से या कोच के प्रेशर से ऐसा ना हो कि वो गेम को क्विट करे। हम चाहते हैं कि वो गेम से जुड़े, इंटरेस्ट डेवलप कराना उसका हमारा मेन उद्देश्य है।
जी।
जी।
हम्म। तो जैसे कि आपने बात करी खिलाड़ी को जब ट्रेनिंग कोचिंग की ज़रूरत होती है, किस तरीके से आप कोच करते हैं खिलाड़ी को? क्योंकि ट्रेनिंग तो आदमी एक सेट फार्मूला है ट्रेनिंग का हर गेम का, लेकिन कोचिंग एक डिफरेंट चीज़ है। कोचिंग में उसकी मेंटल एबिलिटी, फिजिकल एबिलिटी समझनी बहुत ज़रूरी है। हर खिलाड़ी की एक अलग होगी, जाहिर सी बात है, कोई लंबा पतला या स्फूर्ति ज़्यादा होगा, तो उस पर हमें थोड़ा बताएं किस तरीके से आप कोचिंग करवाते हैं।
जी। राइट। एक कोच के रूप में मैंने खुद काम किया अपने गेम के ऊपर, और मुझे गर्व भी होता है कि जो 2023 में जो 19वें एशियन गेम्स हुए चाइना में, उसमें मुझे भारत देश की तरफ से कोच के रूप में जाने का मौका मिला।
हम्म। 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 जी।
11 सदस्यीय टीम ने वहाँ प्रतिभाग किया एशियन गेम्स में।
हम्म।
खिलाड़ी, कुछ खिलाड़ी जो बहुत अच्छा अभ्यास कर रहे हैं, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, किंतु वो कुछ ऐसी चीज़ों से मात खा रहे हैं कि उनको फाइनेंशियल दिक्कत है, उनको फूड सप्लीमेंट्स अवेलेबल नहीं है, उनके अंदर बहुत ज़बरदस्त कैलिबर है, वो बहुत कुछ कर सकते हैं, करना चाहते हैं, लेकिन ये वो चीज़ें हैं कि वो उनके मेंटल प्रेशर जो उनको रहता है कि नहीं पैसे की व्यवस्था नहीं हो पा रही है, कहीं मूवमेंट नहीं हो पा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें मैंने आपको शुरू में बताया कि गवर्नमेंट सपोर्ट बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो रूटीन में नहीं मिल पाती हैं।
हम्म।
लाइक ये कोई सैलरी नहीं है या कोई ये कोई पर डे का कोई ऐसा नहीं है सिस्टम कि मिले और वो अच्छे से अपना आपको डाइट प्लान कर सके।
हम्म।
तो इन चीज़ों को एज ए कोच हमको बहुत सोचना पड़ता है।
हम्म।
खिलाड़ी को अगर हम अपने स्तर से कुछ व्यवस्था कराते हैं तो उसके जो दिमाग में प्रेशर है कि मेरे पास ये चीज़ उपलब्ध नहीं है या इक्विपमेंट उपलब्ध नहीं है, तो मुझे खुशी होती है कि हम खिलाड़ी को वो उपलब्ध कराते हैं और उसका जो मेंटल स्ट्रेस है कि मैं ये कैसे कर पाऊँगा, मैं अच्छा खेल रहा हूँ लेकिन उपलब्धता नहीं होने की वजह से नहीं कर पाऊँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो ये कोच के रूप में हमारा दायित्व है।
नहीं कर पाया।
ट्रेनिंग उसका क्या प्लान करना है, ये कोच का दायित्व है जिसको मैंने पिछले दिनों इम्प्लीमेंट किया।
हम्म।
और प्रत्येक कोच जो हमारी फेडरेशन से जुड़ा है वो इस चीज़ को कोशिश करता है कि लगाए, और जो खिलाड़ी किसी समस्या से हैं, किसी प्रकार के स्ट्रेस में है, तो उनको फाइंड आउट करे और उनको उनका डिटेल हमारी फेडरेशन को पहुंचाए ताकि हम उनके लिए कुछ अच्छा प्रयास कर सकें।
हम्म। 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 प्रयास। जी, आपने फैमिली सपोर्ट की बात करी, इसमें काफ़ी हर स्पोर्ट में ही लगभग या किसी भी आप करियर में मान लीजिए, फैमिली सपोर्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, खास करके जब तक वो छोटे हैं या स्कूल में हैं।
जी। जी जी।
जी, तो फैमिली सपोर्ट कितना ज़रूरी है, खास करके न्यूट्रिशन, एजुकेशन, टेक्नोलॉजी जब इसमें इस्तेमाल हो रही है आज के स्पोर्ट में, बहुत कॉम्पिटिटिव है, आप एक नॉर्मल स्तर पे खेल के इसको अच्छा या अच्छे लेवल पे नहीं पहुंच पाएंगे, आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा और उसके लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम या एक्स्ट्रा फूड या एक्स्ट्रा सपोर्ट की ज़रूरत है। जैसे कि आपने बताया अभी न्यूट्रिशन की, उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर है, टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ी चीज़, साइंस बहुत इन्वॉल्व हो चुका है, इसके बारे में थोड़ा मैं बताएं।
जी जी जी, बहुत बड़ा। सबसे इम्पोर्टेंट रोल ही ये है, जो पहला रोल है ये फैमिली सपोर्ट है।
हम्म।
खिलाड़ी टूटता ही तब है जब वो पीछे से कमज़ोर हो जाता है।
हम्म।
और कभी-कभी हर जैसे मैं देखता हूँ कि जो हमारे मेल एथलीट हैं, थोड़े सीनियर हैं और ट्वेल्थ के या, या ग्रेजुएशन में आ गए, तो उनके पास एक प्रेशर है कि मुझे कुछ अर्न भी करना है।
जी।
अब वो अर्न करने की दिशा में आगे बढ़ गए तो उसमें कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जो अपनी रूटीन से टूट गए, वो अपने ट्रेनिंग रूटीन को भूल मतलब ख़त्म कर दिया।
हम्म।
और जैसे मैंने बताया कि वो कुछ चीज़ें उनके बिल्कुल नज़दीक थी, मंजिल नज़दीक थी और वो शायद वो रूटीन नहीं तोड़ पाते। लेकिन ये समस्या बेसिक समस्या है जो फैमिली सपोर्ट।
हम्म।
और कुछ पेरेंट्स, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आज मैं देख रहा हूँ कि वो बिल्कुल अपने बच्चों के पीछे लास्ट मोमेंट तक लगे हुए हैं। वो उनके पास उनको सपोर्ट करने के लिए व्यवस्थाएं भी हैं, कॉन्टैक्ट्स भी हैं, चीज़ें उपलब्ध हैं।
हम्म। हम्म।
और वास्तव में जो पेरेंट्स पीछे लगे हुए हैं उन बच्चों ने मुकाम बहुत अच्छे से हासिल भी किए हैं।
हम्म। जी।
ये भी तो रूटीन का हिस्सा है।
हम्म।
लेकिन क्या होता है कि वहाँ पर हम थोड़े लीनिएंट हो जाते हैं, कोई नहीं, ठीक है, सो रहा है, सोने दो, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और ये भी, ये कोई भी है, कोई भी स्पोर्ट है, कोई भी गेम है, कोई भी चीज़ आप सीख रहे हैं, उसके लिए सबसे बड़ा है प्रेशर।
हम्म।
तो माता पिता का प्रेशर वहाँ से रहेगा नहीं आपको जाना ही है और आपको करना है।
प्रेशर। हम्म।
कोच का प्रेशर रहेगा नहीं हम करवाएंगे, क्योंकि कोच इसलिए खड़ा है, माता पिता इसलिए। अगर दोनों का कोऑर्डिनेशन हो जाएगा तो डेफिनेटली वो जो बन, जो, जो बच्चा है या खिलाड़ी है वो एक हीरा बन के निकलेगा।
हम्म। जी। जी, रावत जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप अशी- अ, उत्तराखंड में काफ़ी आप एसोसिएशन में रह चुके हैं, प्रेसिडेंट भी हैं इस समय नैनीताल के, तो उत्तराखंड के संदर्भ में क्या इस खेल के संभावनाएं आपको दिख रही हैं और किस तरीके से हमारे खिलाड़ी इस खेल में आ रहे हैं?
जी। जी सर, अ, अभी सर ने बताया होगा आपको, पिछले पाँच साल से हमारी उत्तराखंड की जो स्टेट टीम है नेशनल चैम्पियन बन के आती रही है पिछले पाँच सालों से।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना स्कोप है और भी इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है।
हम्म।
अब जैसे सर ने बताया है कि गवर्नमेंट का अब सपोर्ट रहेगा तो उसे और आगे भी ले जा सकते हैं हम लोग।
हम्म। हम्म।
बाकी उसके लिए हम समय समय पे हम लोग काम करते रहते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, स्टेट वाइज, तो उसमें होते रहता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अब जो आने वाले नेशनल गेम्स हैं तो उसमें बहुत मतलब संभावना है कि जुजुत्सु शामिल हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो उसे शामिल करना भी उनको लगेगा कि फिर हम पिछले पाँच सालों से हम चैम्पियन हैं उत्तराखंड की टीम, तो वो मेडल टैली में हमने ऊपर आना है, तो वो शामिल करेंगे।
हम्म। हम्म। जी जोशी जी, अ, इसी में मैं आपसे आगे बढ़ के जानना चाहूँगा कि उत्तराखंड से अभी दो खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया था एशियन गेम्स में, तो अभी और क्या संभावनाएं दिख रही है, कितने खिलाड़ी हमारे तैयार हैं, या किस लेवल पे तैयार है, क्या मेडल्स कितने सिक्योर कर पाएंगे आगे?
जी जी। सबसे पहली बात तो जो हमारा राज्य है या यहाँ की जो भौगोलिक परिस्थिति है <clears throat> ये इन गेमों के लिए या ऐसे गेमों के लिए बहुत बहुत उपयुक्त है, क्योंकि गठीला बदन है और जो हाई एटीट्यूड में रहने वाले जो लोग हैं उनकी जो शारीरिक बनावट है वो कहती है कि ऐसे स्पोर्ट खेले जाएं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
बड़े मैदान नहीं होना ये हमारे गेमों के लिए एडवांटेज है, क्योंकि हमको छोटी जगह में ट्रेनिंग करनी है।
हम्म। जी।
सो उत्तराखंड या जो भी पर्वतीय राज्य हैं वो बहुत इसमें अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं।
हम्म।
उसी का परिणाम रहा कि मेरे ही राज्य के खिलाड़ी जो एशियन गेम्स के लिए क्वालिफाई किया, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि एशियन गेम्स के ट्रायल में हमारे राज्य के चार खिलाड़ी थे, किंतु वो ट्रायल के बाद फाइनल स्टेज में दो खिलाड़ी पहुँचे।
हम्म। हम्म।
सो आने वाले दिनों में मुझे पूरी उम्मीद है कि उत्तराखंड से शायद तीन या चार खिलाड़ी ऐसे जो मेरी नज़र में हैं जो निकल रहे हैं, वो जल्दी ही आपको एशियन गेम्स में या अच्छी स्पर्धाओं में दिखेंगे और आपको खुशखबरी शायद हम दोबारा दे पाएंगे कि एक अच्छे मेडल हम लोगों ने देश को दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो प्रतियोगिता परसों हमने समाप्त करी उसमें भी उत्तराखंड फिर से ओवरऑल चैंपियन रहा है सबसे ज़्यादा पदक के साथ।
हम्म। जी।
तो ये एक कैलिबर है जो हम लोगों ने पैदा किया और सच में उत्तराखंड राज्य की जो टीम है हमारी, उसने कोचेज़ ने या जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अपने अपने राज्य, अपने अपने ज़िलों में या अपने अपने ट्रेनिंग सेंटर्स में बहुत अच्छे से काम किया है।
जी। हम्म। हम्म।
उसी का परिणाम हमको ये देखने को मिला कि हम लोग हर बार की प्रतियोगिताओं में बैक टू बैक अपनी नंबर वन की जो जो पोजीशन है उसको नहीं गंवा रहे हैं, वो बरकरार है।
बरकरार रखा है। जी।
और इसी का प्रभाव है कि हमारी जो राज्य सरकार है वो भी इस चीज़ को नोटिस कर रही है कि अच्छा प्रदर्शन है तो हम आपको आने वाले गेमों में आश्वस्त करते हैं कि हम आपको देंगे।
हम्म।
और हमने भी सरकार को आश्वस्त किया है कि अगर हम एशियन नेशनल गेम्स में हैं तो सबसे ज़्यादा पदक अगर मिलेंगे, ये मैं आपके टीवी के माध्यम से बोलना भी चाहूँगा, पदक अगर सबसे ज़्यादा आएंगे तो शायद मेरे ही गेम से मिलेंगे, जुजित्सु से ही मिलेंगे, और वो मेडल टैली में, वो मेडल टैली को आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी।
जी।
जी। रावत जी, मैं अंत में आपसे जानना चाहूँगा कि जो नए खिलाड़ी इस खेल में आ रहे हैं या आना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या एक छोटा सा संदेश या एक उनकी सलाह देना चाहते हैं कि हाँ, आप इन चीज़ों पे थोड़ा ध्यान दे लीजिए तो आप इस खेल को खेल पाएंगे?
जो नए खिलाड़ी अगर इस गेम को करना चाहते हैं, मैं उनके लिए यही कहूँगा कि वो आएँ और अगर उनके पेरेंट्स जो है सपोर्टिव नहीं है तो उनको हम समझाएंगे, जो भी होगा हम उनसे बात करेंगे, मगर उनको यहाँ समय देना पड़ेगा।
हम्म। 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 जी।
समय इज़ मस्ट, प्रैक्टिस में समय देना पड़ेगा। उसके लिए आपको ना नुकुर नहीं करना है, चाहे बारिश हो, चाहे सर्दी हो, चाहे कुछ हो, प्रैक्टिस में आना ज़रूरी है।
जी। जी, जोशी जी, जी, अंत में आपसे भी मैं यही जानना चाहता हूँ कि जैसे उत्तराखंड का वर्चस्व इसमें बरकरार है राष्ट्रीय स्तर पर, तो किस तरीके से अब नए खिलाड़ियों को आप तैयार कर रहे हैं और क्या कहना चाहते हैं उनसे? एक मूल मंत्र या सफलता का मंत्र उनको बता दीजिए।
मैं इतना कहना चाहता हूँ कि अभी, अभी हमारे पास अनार बहुत सारे हैं और बीमारों की संख्या कम है।
हाँ। जी। <laughs>
तो जो खिलाड़ी हैं, कोचेज़ हैं, वो समझें कि अभी वो शुरुआती दौर में आएंगे क्योंकि ये उभरता हुआ खेल है, तो उनके पास संभावनाएं आ पा रहे हैं।
जी।
धीरे धीरे इसमें बहुत कंपटीशन होगा।
जी।
जैसे मैंने बताया अभी लगभग हज़ार खिलाड़ी आए थे तो कंपटीशन की संख्या बढ़ गई।
हम्म।
तो मैं चाहता हूँ कि खिलाड़ी अभी आएँ और इसको ज्वाइन करें, सीखें, ताकि वो अच्छी चीज़ अचीव कर सकें, अच्छे प्लेटफॉर्म पर जा सकें।
हम्म। हम्म।
तो ये मूल मंत्र है कि हाँ, अभी, अभी बीमार कम है, अनार ज़्यादा हैं, धीरे धीरे बीमार बढ़ जाएंगे और अनार कम हो जाएंगे।
जी। जी।
सो आप उन सभी खिलाड़ियों को मैं स्वागत करता हूँ कि वो आएँ और जुजित्सु में अपना नाम रोशन करें और हमारे देश को ग्लोरी दिलाने में हमारी मदद करें।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे कार्यक्रम में और हमसे
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जुड़ने के लिए और इतनी सारी अच्छी बातें बताने के लिए। और जिस तरीके से आपने बात कही कि ये अभी कम प्रचलित है तो इसमें ज़्यादा अभी अपॉर्चुनिटीज़ है, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स बहुत अच्छे हैं।
जी।
जी।
एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ आज का कार्यक्रम यही समाप्त होता है। अगले अंक में आपसे फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।